अगर आप व्हाट्सएप में अपना जो है चैट बैकअप या फिर चैट रिस्टोर कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको इस तरीके से लिखा आता है समथिंग वेंट रॉन्ग लिखा आता है, रिस्टोर चैट हिस्ट्री आपकी जो है नहीं हो पाती है। तो क्यों इस तरीके का एरर आपको शो हो सकता है, क्या सोल्यूशन है वो आपको इस वीडियो में बताएँगे, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर आपको जो है रिस्टोर चैट हिस्ट्री करनी है, यहाँ पर दो ऑप्शन है स्किप रिस्टोर और रिस्टोर का है। तो बेसिकली क्या होता है कि कभी कभार एक आधा एरर आ जाता है। सबसे पहले तो आपको एक बार ये चेक करना है, आपने जो बैकअप लिया था चैट का, जब बैकअप लिया था तो वो कौन से ईमेल आईडी पर लिया था, वो ईमेल आईडी आपका आपके फ़ोन के साथ सही से कनेक्टेड है या फिर आपने लॉगिन उसे कर रखा है, ठीक है, आपके फ़ोन में वो होना चाहिए, उसी के ऊपर आपका बैकअप है, ठीक है। ये पहला चीज़ हो गया। अब दूसरा क्या करना है कि आपको आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको अकाउंट्स में चले जाना है, ठीक है। आपका जो अकाउंट्स है उसमें आप आएंगे तो आपको क्या करना है, स्नैक आपका जो होता है अकाउंट का उसे इनेबल कर देना है, ठीक है। अपने अकाउंट से इसमें आपको आना है और यहाँ पर जो भी आपका अकाउंट है उसे चूज़ कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए अकाउंट स्नैक लिखा है। अब ये सेटिंग अलग अलग फ़ोन के हिसाब से अलग अलग होगी, तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको इसे सबको इनेबल करना है। ऑटो स्नैक आपको यहाँ पर देखिए स्नैक ना हो तो इसको आपको सभी को स्नैक करना है। इससे क्या होता है कि रिफ़्रेश हो जाता है आपका जो मेल गूगल अकाउंट है वो एक बार रिफ़्रेश हो जाता है। अगर आपने कोई बैकअप वगैरह लिया है और समथिंग वेंट एरर की इशू वगैरह आती है तो वो बैकअप आपको रिस्टोर करने में ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। बाकी क्या कीजिए कि यहाँ पर जो है आप बार बार रिस्टोर पर दबाइए, स्किप रिस्टोर ना कीजिएगा, वरना एक बार अगर आप स्किप रिस्टोर करते हैं तो बाकी आपको प्रॉब्लम आने वाले टाइम में होगी। तो बार बार रिस्टोर के ऊपर दबाइए। अगर ये फिर भी आपका नहीं होता है तो व्हाट्सएप को बंद कीजिए, यहाँ से एप्लीकेशन को बंद कीजिए, जो पूरी तरह से बंद कीजिए, ठीक है। बंद करने के बाद एक बार अपने फ़ोन को रिस्टार्ट भी मार लीजिए, फ़ोन को बंद करके खोलिए, रिस्टार्ट मतलब बंद करके खोलना, ठीक है। रिबूट या फिर रिस्टार्ट वाला ऑप्शन यूज़ करके <clears throat> रिस्टार्ट कीजिए और फिर से एक बार ट्राई कीजिए, ठीक है। तो इस केस में आपका हो जाएगा। बाकी आपने ईमेल आईडी सही से लगाया है वो चेक कीजिए एंड इंटरनेट कनेक्शन भी आपका चेक कीजिए, सही से इंटरनेट काम कर रहा है। बाकी कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। व्हाट्सएप का न्यू वर्जन आपके पास होना चाहिए, अगर पुराना है तो आप एक बार अपडेट भी करवा लीजिएगा। व्हाट्सएप वाला जो नया लेटेस्ट वर्जन है वो आपके पास होना चाहिए और प्ले स्टोर से ही डाउनलोड होना चाहिए, ठीक है। अगर आप कोई दूसरा व्हाट्सएप यूज़ करते हैं जो कि प्ले स्टोर पर नहीं है तो उस केस में भी आपका बैकअप जो है रिस्टोर होना थोड़ा सा हार्ड वहाँ पर भी हो जाता है।